हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों, आज की जो स्टोरी है बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, सुनकर आपको मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी के अंदर आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका Grammar का पार्ट है हम उसे बिल्कुल डिटेल में कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the fate of the traitors. क्या मतलब हुआ? देखिए, फेट का मतलब होता है किसी चीज़ का परिणाम, भाग्य या फिर कह सकते हैं हश्र, और जो ट्रेटर्स है इसका मतलब होता है गद्दार। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The fate of the traitors मतलब कि गद्दारों का हश्र या कह सकते हैं गद्दारों का भाग्य। तो दोस्तों, ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है, और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ और आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे पूरा ध्यान से सुनें ताकि आप इसे बिल्कुल अच्छे से समझ सकें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। In a pasture some dogs were guarding a flock of grazing sheep. क्या मतलब हुआ? देखिए, पैस्चर एक नाउन है और पैस्चर का मतलब होता है चारागाह। ऐसा कोई भी स्थान जहाँ पर पशु चरते हैं, घास वगैरह, उसे पैस्चर कहा जाता है, जो कि एक नाउन है। तो क्या मतलब हुआ? इन ए पैस्चर मतलब एक चारागाह में सम डॉग्स मतलब कि कुछ कुत्ते, वर गार्डिंग, गार्ड करने का मतलब होता है रक्षा करना। और दोस्तों, वर के वॉज वर के बाद जब फोर्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस होता है। तो ये क्या मतलब हुआ कि डॉग्स वर गार्डिंग मतलब कुत्ते रक्षा कर रहे थे। A flock of grazing sheep, flock का मतलब होता है झुंड और ग्रेजिंग का मतलब होता है चरते हुए, ग्रेज करना मतलब चरना, चरते हुए, और शीप मतलब भेड़। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? In a pasture some dogs were guarding a flock of grazing sheep मतलब कि एक चारागाह में कुछ कुत्ते चरती हुई जो भेड़ थी उनकी रक्षा कर रहे थे। जो चरती हुई भेड़ों का एक झुंड था, फ्लॉक था, उसकी वो रक्षा कर रहे थे। चलिए आगे देखिए। जस्ट then, तभी, जस्ट then का मतलब होता है तभी। A pack of some wolves. दोस्तों ये जो वर्ड है पैक, ये वर्ड आपने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा। पैक का मतलब पैकेट वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है। और जहाँ झुंड आता है वॉल्व्स मतलब कि वॉल्व मतलब भेड़ियाँ, तो भेड़ियों के झुंड को भी पैक ऑफ वॉल्व्स कहा जाता है। तो आप इस चीज़ को याद रखें। तो क्या मतलब हुआ? जस्ट then तभी, a pack of some wolves मतलब कि भेड़ियों के एक झुंड ने, झुंड अराइव्ड there, और अराइव का मतलब होता है आना, अराइव्ड there वहाँ आ गए। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? Just then a pack of some wolves arrived arrived there मतलब कि तभी एक भेड़ियों का झुंड वहां पर आ गया। The dogs barked, bark का मतलब होता है भौंकना, और ये सेकंड फॉर्म है क्योंकि ये जो स्टोरी है पास्ट इंडेफिनिट में है, और जब भी पास्ट इंडेफिनिट में अफर्मेटिव का वाक्य बनाया जाता है तो सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? The dogs barked, जो कुत्ते थे वो भौंके। The wolves could not advance, और दोस्तों एडवांस का मतलब होता है, ये एक वर्ब के रूप में यहाँ पर प्रयोग किया गया है। एडवांस का मतलब आपको पता है, पहले से ही कोई चीज़ जानने को एडवांस कहते हैं और एडवांस का मतलब होता है आगे बढ़ना। तो यहाँ पर इसको वर्ब के रूप में प्रयोग किया गया है। और दोस्तों कुड नॉट का प्रयोग जब किया जाता है जब हम पास्ट के अंदर आ, किसी भी चीज़ के अंदर सका सकी सके या पाया पाई दिखाना चाहते हो, किसी चीज़ को कर सकना दिखाते हो, तो वहाँ पर कुड का प्रयोग किया जाता है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The wolves could not advance, मतलब कि जो वॉल्व्स थे, भेड़िए थे, वो कुड नॉट एडवांस, वो आगे नहीं बढ़ सके। आगे देखिए, the wolves were very cunning and clever. क्या मतलब है दोस्तों? ये जो वर्ड है कनिंग, ये एक एडजेक्टिव है और जिसकी हिंदी होती है धूर्त। और ये इस तरह धूर्त का मतलब होता है इस तरह का व्यक्ति जो कि दूसरे के जो जो कि अपने नेचर में, स्वभाव में दुष्ट हो और दूसरे का बुरा करने के बारे में सोचे, ऐसे व्यक्ति को या ऐसे पशु को कनिंग कहा जाता है, जो कि एक एडजेक्टिव है। और क्लेवर का मतलब होता है चालाक। तो लाइन का, इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The wolves were very cunning and clever, मतलब कि जो भेड़िए थे वो होते धूर्त और चालाक थे। दे वेंट टू डॉग्स, वो कुत्तों के पास गए, एंड सेड, और कहा, you and we are of the same family. क्या मतलब हुआ? यू एंड वी मतलब कि आप और हम, are of the same family, same family, आप और हम एक ही परिवार के हैं। The only difference is that, only difference मतलब कि जो the only difference is that, सिर्फ यही फर्क है, दैट कि वी आर वाइल्ड, कि हम जो है वाइल्ड हैं, मतलब कि हम जंगली हैं, एंड हंट फॉर फूड, और खाने के लिए शिकार करते हैं। तो उन्होंने क्या बोला कि the only difference is that, कि सिर्फ ये फ़र्क है कि हम जो है वो जंगली हैं, we are wild and hunt for food, और खाने के लिए आ, मतलब कि हंट करते हैं, शिकार करते हैं। हंट का मतलब होता है ढूंढना या फिर शिकार करना। You have become slaves of humans and humans and live on whatever left over they throw to you. क्या मतलब हुआ? You have become slave, slaves का मतलब होता है दास या फिर गुलाम। तो क्या मतलब हुआ? यू हैव बिकम स्लेव्स, तुम गुलाम बन गए हो, ऑफ ह्यूमंस मतलब इंसानों के, तुम जो है वो इंसानों के गुलाम बन गए हो, and live on whatever left over. Left over का मतलब होता है बचा खुचा, और आप जीवन मतलब and live on, live on मतलब कि अपना जीवन जीते हो, ऑन what ever left over मतलब जो भी बचा खुचा होता है, दे थ्रो टू यू, जो भी वो आपके सामने फेंकते हैं। लेट्स बिकम्स फ्रेंड्स अगेन, आओ दोबारा से दोस्त बने। चलिए आगे देखिए। और दोस्तों ये जो आप वर्ड देख रहे हैं ये शायद बिकम्स नहीं होना चाहिए, यहाँ पर बिकम होना चाहिए, क्योंकि ये शायद कुछ मिसप्रिंट हो सकता है या कोई आ, किसी तरह की स्पेलिंग की मिस्टेक है, तो इसे आप बिकम ही माने। तो क्या मतलब हुआ? लेट्स बिकम फ्रेंड्स अगेन, चलो आओ दोबारा दोस्त बने। और दोस्तों यहाँ पर आप इस चित्र को भी देख सकते हैं, जो भेड़िए हैं इनसे बात कर रहे हैं। चलिए आगे देखिए।
The dogs looked at one another, जो कुत्ते थे उन्होंने एक दूसरे को देखा, एंड डिसाइडेड, और उन्होंने तय किया, तय किया, in favour of the friendship. Favour का मतलब होता है पक्ष में, और उन्होंने निर्णय लिया in favour of the friendship, उन्होंने दोस्ती के पक्ष में निर्णय लिया। चलिए आगे देखिए। The dogs, the wolves invited the dogs, जो वॉल्व्स थे, भेड़िए थे, उन्होंने निमंत्रण दिया किसे? कुत्तों को। उन्होंने कुत्तों को निमंत्रण दिया। प्लीज़ कम विद अस, कृपया हमारे साथ आइए, टू द जंगल, मतलब जंगल में हमारे साथ आइए। We will arrange a dinner to honour our friendship. Arrange का मतलब होता है प्रबंध करना, और ये फ्यूचर इंडेफिनिट का ही वाक्य है। We will arrange a dinner मतलब हम एक हम एक डिनर का, रात्रि भोज का प्रबंध करेंगे, टू ऑनर आवर फ्रेंडशिप, अपनी दोस्ती को सम्मानित करने के लिए। ऑनर का मतलब होता है सम्मानित करना। तो उन्होंने क्या कहा कि उनको, उन जो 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 भेड़िए थे उन्होंने कुत्तों से क्या कहा कि आप हमारे साथ जंगल आइए और हम एक जो डिनर है, रात्रि का भोज है, उसका प्रबंध करेंगे हमारी दोस्ती को, जो हमारी मित्रता है, दोस्ती है, उसको सम्मानित करने के लिए। The delighted dogs accompanied the wolves, और ये डिलाइटेड का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा मंत्रमुग्ध हो जाना, बहुत ज़्यादा खुश हो जाना। तो ये जो बहुत ज़्यादा खुश जो कुत्ते थे, मंत्रमुग्ध जो कुत्ते थे, अकम्पनाइड, अकम्पनाइड मतलब साथ आ गए, द वॉल्व्स भेड़ियों के, टू द जंगल मतलब जंगल वो साथ आ गए। चलिए आगे देखिए, तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि वो जो बहुत अधिक जो प्रसन्न जो कुत्ते थे वो भेड़ियों के साथ जंगल आ गए। The wolves led them into their den, क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वर्ड है लेड, ये लीड की सेकंड फॉर्म है। लीड का मतलब होता है ले जाना और लेड मतलब ले जाया गया, और ये सेकंड फॉर्म है, आप इसे नोट कर सकते हैं। और तो क्या मतलब हुआ, द वॉल्व्स लेड देम, जो भेड़िए थे वो उन्हें ले गए इनटू देयर डेन, अपनी गुफाओं में। देयर मतलब उनकी अपनी गुफाओं में उनको वो ले गए। As soon as, as soon as का मतलब होता है जैसे ही, आप इस वर्ड को नोट कर सकते नोट कर सकते हैं, एज सून एज जैसे ही, ऑल डॉग्स वर इन मतलब जैसे ही जो सारे कुत्ते थे वो, वो अंदर हुए, मतलब वो अंदर हो गए, इन का मतलब अंदर। द वॉल्व्स किल्ड देम, जो वॉल्व्स थे, भेड़िए थे, उन्होंने उन्हें मार दिया। किल का मतलब था मारना, किल्ड देम मतलब उनको मार दिया। और ये जो देम है ये ऑब्जेक्ट है और ये डॉग्स के लिए मतलब कुत्तों के लिए प्रयोग किया गया है। इन सेकेंड्स मतलब कि क्षणों में। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, as soon as all dogs were in मतलब जैसे ही जो सारे कुत्ते थे वो अंदर हुए, the wolves killed them in seconds, भेड़ियों ने उनको सेकंडों में मतलब कि क्षणों में, लम्हों में उनको मार दिया। देन फिर द वॉल्व्स केम बैक, और ये कम की सेकंड फॉर्म में केम क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है, और आपको ये चीज़ हमेशा ही याद रखनी है कि सेकंड फॉर्म पास्ट इंडेफिनिट में यदि वाक्य अफर्मेटिव हो हमेशा ही सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ, देन फिर द वॉल्व्स केम बैक, भेड़िए वापस आए, to where the sheep were grazing. To where मतलब का मतलब होता है जहाँ, जहाँ जो भेड़ें थीं वर ग्रेजिंग वो चर रही थीं।
The wolves feasted on the fat sheep. Fat sheep मतलब मोटी भेड़ें, और फीस्ट करने का मतलब होता है दावत उठाना, लुत्फ उठाना, किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा मौज मस्ती करके खाने को फीस्ट कहा जाता है, मतलब कि दावत उड़ाना। तो क्या मतलब हुआ, द वॉल्व्स जो भेड़िए थे, feasted on the fat sheep, उन्होंने जो मोटी जो भेड़ें थीं उनकी, आ, उनके ऊपर उन्होंने दावत उड़ाई, मतलब उनको खा लिया। चलिए दोस्तों, अब हम ये जो कहानी का मॉरल है उसे भी देख लेते हैं। मॉरल क्या है कहानी का? One should do one's duty without allowing oneself to be misguided. क्या मतलब हुआ कि one should do one's duty, मतलब कि किसी व्यक्ति को अपना कार्य, अपना कर्तव्य करना चाहिए, विदाउट अलाउइंग वन सेल्फ, मतलब किसी को भी इस चीज़ की अनुमति दिए बिना, टू बी मिसगाइडेड, मतलब खुद को मिसगाइडेड होने की, मतलब किसी का मार्ग भ्रष्ट करने नहीं देना चाहिए और अपनी ड्यूटी को करना चाहिए। तो दोस्तों, दोस्तों जैसा हमने इस कहानी के अंदर देखा कि वो जो कहानी का सार है कि जो जो डॉग्स थे, जो कुत्ते थे, वो भेड़ियों की बातों में अच्छी तरह से आ गए और वो उनकी बातों में आ गए, थोड़ा उन्हें लालच भी हो गया, जिसकी वजह से उनकी अपनी तो जान गई और साथ में जो भेड़ें थीं वो भी मारी गई। तो दोस्तों ये आज की एक छोटी सी कहानी थी और मैं उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। अगर कहानी आपको अच्छी लगी हो और मेरा पढ़ाने का प्रयास भी अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.